शुभ प्रभात सभी को। मैं आपकी होस्ट डिम्पल चौधरी Makar Sankranti के उपलक्ष्य पर लेकर आई हूँ आज का special podcast episode. Makar Sankranti का पर्व हर वर्ष 14 या 15 जनवरी को मनाया जाता है। हिंदुओं के पर्वों की शुरुआत Makar Sankranti से ही होती है। यह हिंदू धर्म के महत्वपूर्ण त्योहारों में से एक है, जो सूर्य देव के राशि चक्र के मकर राशि में संक्रमण का स्वागत करने के लिए मनाया जाता है। मकर का अर्थ मकर है और संक्रांति का अर्थ संक्रमण है, इसलिए Makar Sankranti का अर्थ है सूर्य का राशि चक्र में मकर राशि के संक्रमण, जिसे हिंदू धर्म के अनुसार सबसे शुभ अवसरों में से एक माना जाता है। Makar Sankranti को बहुत ही शुभ दिन माना जाता है और गंगा जैसी पवित्र नदियों में स्नान करने से भक्तों के जीवन में समृद्धि और खुशियाँ आती है। Makar Sankranti देश भर में विभिन्न नामों और रीति रिवाजों के साथ मनाई जाती है, जैसे तमिलनाडु में पोंगल, आसाम में माघ बिहू, गुजरात में उत्तरायण, पंजाब और हरियाणा में माघी, उत्तर प्रदेश और बिहार में खिचड़ी आदि। महाराष्ट्र और कर्नाटक में लोग मिठाइयाँ बांटते हैं। Makar Sankranti के दिन आसमान रंगीन पतंगों से भर जाता है। इस दिन पतंग उड़ाने का चलन राजस्थान और गुजरात में अधिक है। ऐसा माना जाता है कि Makar Sankranti के दिन चावल, गेहूं, मिठाई दान करने से व्यक्ति के जीवन में समृद्धि आती है और उसकी सभी बाधाएं भी दूर होती है। Makar Sankranti तिल और गुड़ से बनी मिठाइयों के बिना अधूरी है। लोग परिवार और दोस्तों के साथ गजक, चिक्की, तिल के लड्डू आदि मिठाइयाँ तैयार करते हैं और साझा करते हैं। Makar Sankranti त्योहार को भारत में मनाने के पीछे कई सारे मान्यता है। ऐसा कहा जाता है कि इस दिन विष्णु जी ने देवताओं और असुरों के बीच युद्ध समाप्त कर दिया था, जो कि हजारों वर्षों से चल रहा था। Makar Sankranti त्योहार को भारत में मनाने के पीछे कई सारी मान्यता है। ऐसा कहा जाता है कि इस दिन विष्णु भगवान ने देवताओं और असुरों के बीच युद्ध समाप्त कर दिया था, जो कि हजार वर्षों से चल रहा था। इसलिए लोगों के लिए यह बुराई का अंत और सच्चाई के युग की शुरुआत का महोत्सव है। इसके अलावा एक और विश्वास यह है कि भीष्म को अपने पिता से एक वरदान मिला था कि जब वह अपने प्राण त्यागना चाहेंगे केवल तभी मर पाएंगे। इसी दिन उन्होंने अपने नश्वर रूप को त्यागने का फैसला लिया था, इसलिए यह अत्यंत शुभ दिन माना जाता है।
खगोल शास्त्रों के मुताबिक सूर्य जब दक्षिणायन से उत्तरायण होता है या पृथ्वी का उत्तरी गोलार्ध सूर्य की ओर मुड़ जाता है, उस दिन Makar Sankranti का पर्व मनाया जाता है। शास्त्रों के अनुसार सूर्य जब दक्षिणायन में रहता है तो उस अवधि को देवताओं की रात्रि व उत्तरायण के छह माह का दिन कहा जाता है। दक्षिणायन को नकारात्मकता और अंधकार का प्रतीक तथा उत्तरायण को सकारात्मकता एवं प्रकाश का प्रतीक माना गया है। ऐसी मान्यता है कि Makar Sankranti के दिन यज्ञ में दिए गए द्रव्य को ग्रहण करने के लिए देवता धरती पर अवतरित होते हैं एवं इसी मार्ग से पुण्यात्माएं शरीर छोड़कर स्वर्ग आदि लोक में प्रवेश करती है। सनातन मान्यताओं के मुताबिक Makar Sankranti के दिन भगवान सूर्य अपने पुत्र शनि से मिलने स्वयं उनके घर जाते हैं। शनिदेव मकर राशि के स्वामी हैं। उनके घर में सूर्य के प्रवेश मात्र से शनि का प्रभाव क्षीण हो जाता है, क्योंकि सूर्य के प्रकाश के सामने कोई नकारात्मकता नहीं टिक सकती है। मान्यता है कि Makar Sankranti पर सूर्य की साधना और इनसे संबंधित दान करने से सारे शनि जनित दोष दूर हो जाते हैं। शास्त्रों के अनुसार Makar Sankranti के दिन ही भगवान विष्णु के अंगूठे से निकली देवी गंगा जी भागीरथी के पीछे पीछे चलकर कपिल मुनि के आश्रम से होकर सागर में जा मिली थी और भागीरथी के पूर्वज महाराज सगर के पुत्रों को मुक्ति प्रदान हुआ था। इसलिए इस दिन बंगाल के गंगा सागर के कपिल मुनि के आश्रम पर एक विशाल मेला लगता है। Makar Sankranti का त्यौहार बुराइयों को खत्म करके अच्छाइयों की शुरुआत है। साल की शुरुआत Makar Sankranti पर्व के साथ होती है, जो आनंद और खुशी का त्यौहार है। Makar Sankranti का मुख्य उद्देश्य लोगों के बीच भेदभाव की भावना को खत्म करके मेल जोल को बढ़ाना है। इसी के साथ मैं आप सभी को Makar Sankranti की हार्दिक शुभकामनाएं देती हूँ। धन्यवाद।